दोस्तों वेल्कम टू माई विलॉग माई लक्ट्राणिक स्टडी विलॉग और आज हम है लखनौ में लखनौ दर्शन के तहत आज हम बात करने वाले हैं इकलाजीकल गार्डेन एको गार्डेन के बारे में काफी कुछ देखेंगे इसकी बुशिस्ताओं को ले करके काफी मस्ती बहरी वातья होंगी ब्रबड करेंगे तो चलिए के करके हम इसमें देखते हैं बात करते हैं कि क्या कुछ आगे देखने को मिलता है जी हाँ दोस्तों तो ये लखनव का वही एरिया है जहां पर पुराना जेल हुआ करता था तो अगर बात की जाए जो है इसके टिकेट्स को ले करके तो 15 रुपए जी हाँ 15 रुपीज पर परसन इसके टिकेट्स है और वहीं अगर बात की जाए आपके आने को ले करके तो आप चार बाग रिल्वे स्टेशन से ही अगर आप आ रहे हैं तो केवल डिस्टेंस जो है वो मात्र 4.6 किलोमेटर यह आप कहा सकते हैं साड़े 4 किलोमेटर के आसपास ही है जी और इको गार्डिन के नाम करन को लेकर के बात की जाए तो जी हाँ बहुजन समाज पार्टी बीएसपी के जो फाउंडर थे कांसी राम जी उन्हीं के नाम पर इसका नाम मानिवर श्री कांसी राम जी को गार्डिन पढ़ा तो जी हां दोस्तों यहां आकर कि आप स्क्रीन पर देख रहा होंगे ऐसे जो एनिमल्स ऐसे जानवरों के चित्रों नमूनों और उनकी बड़े बड़े जो है आकार की मूर्तियों से आप मुखातिव हो सकते चलिए आगी की मस्ती जारी रखते हैं और देखते हैं और क्या कुछ देखने को मिलता है कितने कुछ हरी आली है जैसा इसका नाम है एको कार्डेन तो क्या कुछ इसमें देखने को मिलता है एको लॉजिकल तरीके से अरुब हो अलाँ मोई आई हो और देखने को मैं आगा एको लग्या मुखातिव होगो एको को मुखाति अ रहना है झाल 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 झाल